हैंगे बदल जाएंगे हम बदल जाएंगे लोगी हमारा भी नाशी बदन यहां के लोग संसाधन का उप्योग कैसे करे प्राकृति को बचाते हुए और लोगों का कल्यान कैसे हो लोगों का जनकल्यान कैसे हो ताकि उनकी समाजी कार्थिक और राजनित उन्नति हो सके कार्डिनल जलस्पोर की टोको का निधन तक्षि छोटनाकपूर के लिए नहीं जारखन परदेश के लिए नहीं पूरा भारत पॉर्स के लिए नहीं पूरे बैस्विक समुनाई के लिए एक बड़ा चाहती है मुझे तो ऐसा लगता है कि एक युग का अंत हो गया और जो युगदान उन्होंने एक नेत्रित्व के रुप में दिया था मैं तो ये कहना चाहूँगा कि धर्म गुरु होते हुए भी वो सिर्फ धर्म गुरु नहीं थे लेकिन उनका युगदान राष्ट के निर्मान में अभुत्पूर रहा था क्योंकि उन्होंने ना सिर्फ आदिवासियों के सशक्त करण की बात की थी लेकिन उन्होंने महिलाओं के सशक्ति करण की बात कही थी देश के हर नागरी को कैसे जो कमजोर तबके का है सभी को मिला कर एक दूसरे के साथ कंधे से कंधा मिला कर कैसे विकास की दिशा में आगे लिया जा सके उसकी बात उन्होंने की थी उन्होंने समिधान के आलोक में कैसे हम हर व्यक्ति को एक अच्छा नागरी को बना सके उसकी बात कही थी और इसलिए हम तो ये कहना चाहेंगे कि उनके निधन से एक यूग का अंत हो गया है लेकिन उ लेकिन एक statesman की के रूप में क्यूंकि उनके तालूकात हर प्रकार के हर ठब के लोगों के साथ राजनेता ओं के साथ लोग राजनेता उनके और रजैजेंस में आकर उनसे मुलाकात करते थे और इसलिए वह उनके साथ ऐसी ही बातें करते थे ताकि सभी का विकास सामनोई की रूप से हो सके एक और से एक परिवार के लिए और हमें लिए प्रेड़ना है दूसरे और से बताता है कतलिक कलिसिया कितनी महान है कि अपने चोटे के बच्चों को उपर लाखे कार्डिनल बना सकते हैं चोटे से गाओं में जड़ गाओं मैं कही बार गया हूँ अभी में में वहाँ एक ओडिनेशन भी किया उसी का एक रिष्टेदार का हमने हमारा बच्चा एजेकियल तो को का चोटा सा गाओं है घरीब रहा है कार्डिनल ने अपने गाओं के कुछ करने का कभी ने सोचा इसमें भी है कि वह संगर्श करने वारा आजमीता उसको कभी कोई ना नहीं बोल सकता था मैं कभी-कभी उसको ऐसा ही मजाक करके बोलता था आप तो पो है तो कभी ना नहीं बोलते हैं जब उसके मैं में कोई एक आईडियर गुसा किसी तरह पोशार्थी पहुचना कैसा है वो देखता था महांता प्रभू से आती है महांता जो कलिस्या करती है उस से आती है कलिस्या बड़ा चोटा उंचे जाती का एज जाती का वह जाती नहीं देखती है वैसा ही काडिनल ने वी अपने जिन्दगे में कभी नहीं देखा कौन किसी जातिका है जो सबसे गरिबता उसका प्यार की पहले आदिवासी कारडिनल होने का उसको गवरोव प्राप्थ हुआ और उच्छित है पहला आदिवासी कारडिनल है जो दो पोप के election में बाद लिया पोप बेनेडिक्ट को elect करने के लिए और पोप फ्रांसिस को elect करने के लिए और मुझे गर्व से बोलता था मजाक करके हम बहुत मजाक करते थे यह किसे साथ अरे मैंने ते दो को वोट किया है तो जब मेरे मिसा के बीडिया गवाया तब लोगों को यही बोला मैं पोप के पास गया बोला यहति यौदर मुझे मेरा बिशफ और मुझे नहीं बोल सका क्यूंकि मैंने उसको वोट किया था ऐसा किसी को पता नहीं होता है वोट को को लेंगे एक बजे लोयला ग्राउंड में बड़ा मिशा है जिसमें अब तक 30 बिशपों ने आने का हां बोला है 400-500 तक फादर लोग होंगे 1000 लोग होंगे और कई हजार हमारे लोग होंगे साथ साथ हिंदू मुस्लिम सब कुछ है आने वाले हैं कल सड़ी साथ और आट बज़े के बीच गवरनर साब आएगा अपने अंतिव सम्मान देने के लिए